ग्रामीण क्षेत्रों में विकास में कार्यरत संज्ञान फाउंडेशन के द्वारा मंगलवार को बिरौल प्रखंड के अकबरपुर बेंक पंचायत में निःशुल्क सिलाई प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत समारोह की अतिथियों ने वृक्षारोपण करके किया। वहीं गाँव में रोजगार के सृजन के लिए संस्था ने महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में एक और कीर्तिमान स्थापित किया है। उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए पंचायत के मुखिया विशंबर पासवान ने कहा कि एक पुरुष के शिक्षित होने से सिर्फ एक परिवार आत्मनिर्भर बनता है, लेकिन एक शिक्षित महिला समाज को आत्मनिर्भर बना सकती है। वहीं भाजपा नेता विनय कुमार पासवान ने संस्था के कार्यों की सराहना करते हुए ग्रामीणों से सहयोग की अपील की ताकि सिलाई कटाई का प्रशिक्षण प्राप्त कर महिलाएं अपने स्वरोजगार की मदद से अपने पैरों पर खड़ी हो सके। वहीं कार्यक्रम को संबोधित करते हुए पूर्व प्रधानाध्यापक कृष्ण मुरारी आचार्य ने कहा कि संज्ञान फाउंडेशन के द्वारा गाँव के विकास एवं महिलाओं के उत्थान के लिए लगातार कार्य किया जा रहा है। वहीं मंच संचालन केशव केशव आचार्य ने किया। कार्यक्रम में अतिथि के रूप में सरपंच गौरीशंकर पासवान, पंचायत समिति सदस्य निर्मला देवी, आचार्य राहुल शहबाज अहमद, अवधेश झा एवं भाजपा नेता रंजीत झा, भोलानाथ आचार्य, सुरेश आचार्य सहित काफी संख्या में ग्रामीण व महिला उपस्थित थे।